Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
आज हमारा जो एक साथी हैं, हरियाणा से जो आए हैं, राजेश धानिया जी। राजेश धानिया जी ने जो सवाल उठाया और जिसका जवाब उन्होंने दिया, वो जवाब हमारी मुक्ति का रास्ता है, हमारे कष्टों से मुक्ति का रास्ता। वो वाली मुक्ति मत समझ लेना, जीवन से मुक्ति, कष्टों से मुक्ति का रास्ता। दरअसल पुराने समय में कहीं भी किसी भी जगह ऐसा नहीं लिखा हुआ कि समण संघ कोई पैसा लेगा या कुछ इकट्ठा करेगा, मतलब इकट्ठा भी नहीं कर सकता। जो समण संघ के टीचर हुआ करते थे, पढ़ाने वाले होते थे, एक समय का खाना खाते थे, वो भी पांच घरों से मांगकर। वो भी मांगते कैसे थे? घर के दरवाजे पर जाके खड़े हो गए, कोई आया तो पहले उसे पढ़ाएंगे, पढ़ाने के बाद मांगेंगे नहीं। अगर उसने दे दिया खाना तो एक ही बर्तन होता था, उसमें रख लेते थे, कुछ भी दे, गीला सूखा पका कच्चा टेढ़ा मेढ़ा बासी, चाहे वो मांस हो बेशक पका हुआ, कुछ भी दे खाने का, वो उसमें डालते थे। वो उसका हाथ का वजन देखते थे कि क्या ये सफिशिएंट है, क्या ये ठीक है, आज के भोजन के लिए ठीक है। तो उसके बाद अगर ठीक नहीं है तो दूसरे घर जाकर खड़े होते थे, वहां पहले पढ़ाते थे, फिर कुछ डा-, कुछ डाल दिया ठीक है, कुछ देखते थे कि ठीक है तो उसको लेकर इकट्ठे होते थे सारे, यानी जितने टीचर हैं वो सारे इकट्ठे होते थे। इकट्ठे होने के बाद वो सारा खाना जहां से भी घर घर से मिला है उसको इकट्ठा करते थे एक पात्र में, फिर उसको मैश करते थे, मिलाते थे ताकि स्वाद ना रहे और किसी के घर के भोजन का ये ना रहे उसका खराब था या उसका अच्छा है। मतलब भोजन लिया है तो भोजन का इज्जत भी और भोजन देने वाले की इज्जत भी। ऐसा नहीं है कि वो उस घर से लेके आए तो उसकी पूड़ी खराब है, इस घर से लेके आए तो बासी रोटी दे दी, सारा मैश करते थे। फिर वो खाते थे भूख से बीस परसेंट कम, इतना खाना खाते थे और कच्चा ले नहीं, ले नहीं सकते थे और कोई सामान नहीं ले सकते थे, ग्रहण करने की कोई भी इजाजत थी नहीं। तो बाबा साहब तो दुनिया के पहले नंबर के मॉडर्न हिस्ट्री के समझदार व्यक्ति हैं, उनसे कैसे गलती हो जाएगी? और उनसे कोई गलती हुई नहीं, मगर उनके बाद में जो लोग हैं उन्होंने बड़ा तहस नहस कर दिया मामला। बाबा साहब ने कभी नहीं कहा कि आपको पे बैक टू कैश करना है, यानी कि आपको पैसा वापस करना है। उन्होंने साफ साफ कहा है, क्योंकि वो अंग्रेजी इस्तेमाल करते थे, पे बैक टू सोसाइटी, समाज को देना है। तो यहाँ जो धानिया जी हैं वो सीना चौड़ाकर आंख में आंख मिलाकर साफ साफ कह सकते हैं जो पैसा लेने आएगा कि मैंने पैसा दिया और मैं पैसा देने को तैयार हूं। पहले जो गलती मुझसे हुई वो अब गलती नहीं करूंगा, इससे मेरा समाज खराब हो गया, मेरे बच्चों के अधिकार चले गए, सब सारी चीजें चली गई, क्योंकि मैंने पैसा देके गलती की। अब मैं उस गलती को ठीक करता हूं। बाबा साहब ने कहा है पे बैक टू सोसाइटी, यानी कि समाज को पे बैक करना है। पे बैक कैश नहीं कहा है, pay back cash to society नहीं कहा है, pay back money to society नहीं कहा है, पे बैक टू सोसाइटी यानी कि वापस करना है। पे बैक का मतलब लोग समझ लेते हैं जैसे बैंक में पे मिलती है तो उसको पे बैक समझ लेते हैं। भाई पे का मतलब तनख्वाह नहीं है, पे का मतलब है कि आपको वापस करना है, देना है, पे करना है, देना है, मतलब जो पे ही होता है मतलब देने वाला होता है। तो देना है तो धानिया जी साफ साफ कह सकते हैं, अरे तेरे को देने के लिए नहीं कहा बाबा साहब ने। अगर कोई व्यक्ति आता है तो उसको साफ कह सकते हैं तेरे को देने के लिए नहीं कहा है बाबा साहब ने, बाबा साहब ने सोसाइटी को देने के लिए कहा है। तो समाज ला पहले, और समाज जब होता है जब सारे साथ में, संघ समाज होता है, और संघ पैसा लेता नहीं। तो वो जो पे बैक टू सोसाइटी है या पे बैक टू जो समाज है, वो समाज लेके नहीं आते, वो संगठन लेके आते हैं हमारे पास, वो छोटे छोटे ग्रुप लेके आते हैं, वो एक पर्ची लेके आते हैं जिसका कोई हिसाब नहीं, कोई किताब नहीं। और बाबा साहब ने पर्ची के लिए और पैसे के लिए बिल्कुल मना किया हुआ है। वो साफ साफ कहते हैं क्या देना है, बता के गए क्या देना है। उन्होंने कहा है कि आपको अपने टोटल समय का फाइव परसेंट टाइम और पांच परसेंट रिसोर्सेज देने हैं। रिसोर्सेज का मतलब साफ साफ होता है रिसोर्स यानी कि जो आपके संसाधन हैं, यानी जो साधन आपके पास हैं, मुहैया हैं, और वो साधन बहुत डिटेल में है। क्या साधन है आपके पास? साधन है लोगों को जानकारी देने का, पढ़ाने का, क्योंकि आप मास्टर हैं, टीचर हैं, प्रोफेसर हैं, एसोसिएट प्रोफेसर हैं, तो आपको डेली पांच परसेंट टाइम के हिसाब से पढ़ाना चाहिए। ऑनलाइन पढ़ाओ, घर जाके पढ़ाओ, घर बुला के पढ़ाओ, कहीं भी पढ़ाओ, पढ़ाना चाहिए, क्योंकि वो आपका रिसोर्सेस है। वो रिसोर्सेस आपको बाबा साहब की वजह से और बाबा साहब का जो प्रतिनिधित्व हिस्सा है, यानी हम लोगों का जो पूरी जनसंख्या है उसके आधार पर मिला है, तो हमारा हिस्सा है। हम तो पांच परसेंट ही मांग रहे हैं, क्योंकि बाबा साहब ने पांच परसेंट, वैसे तो सौ परसेंट हमारा है, तो पांच परसेंट देना चाहिए। तो कोई डॉक्टर है तो डॉक्टर को ज्ञान है कि वो हमारे मरीजों को बचा सकता है, तो उसको अपना पाँच परसेंट टाइम देना चाहिए डॉक्टरी की सेवा में और पैसा नहीं ले सकता, क्योंकि पे बैक करना है, यानी वापस देना है। जिससे वो डॉक्टर बना है, जिस चीज़ से वो डॉक्टर बना है, उस टोटल बने का जो हुआ है, वो समाज का सारा हिस्सा है, उसका पाँच परसेंट देना है। तो मरीजों को देख, मरीजों को दवाई भी फ्री देगा। ये इतनी सारी दवाइयाँ आती हैं, ये जो कंपनियाँ देती हैं, उनसे खसोटे, उनसे बरोटे, क्योंकि समाज को देना है वापस। जो सैंपल की आती हैं, उनको दे वापस, कहीं से लाए जुगाड़ करके सस्ती दवाइयाँ दे, ये उसका काम है। और अपने स्टाफ को भी इस बात में लगाए कि पाँच परसेंट पे बैक करना है तो स्टाफ भी दे, उसको समझाए। तो अपनी पत्नी को बोले, अपने बच्चों को बोले, दो भाई समाज के लिए पाँच परसेंट टाइम दो और जो टैलेंट तुम्हारे पास है उसे दो। तो कोई इंजीनियर है तो वो ट्यूशन पढ़ा सकता है, क्लास दे दे सकता है, टेक्निकल चीज़ सिखा सकता है, टेक्निकल बातें बता सकता है। कोई यांत्रिक है, कोई मैकेनिकल इंजीनियर है तो वो बता सकता है कि कार में कैसे करना चाहिए, वो कुछ मैकेनिक ट्रेन कर, कर सकता है, कुछ ट्रेनिंग सेंटर खोल सकता है, बहुत सारी चीज़ें हैं। कोई बहुत बड़ा अफसर है तो वो कोई कोचिंग सेंटर में जा सकता है, अपना एक्सपेंस बांट सकता है। और इससे के अलावा हज़ारों लाखों स्कीम होती है गवर्नमेंट की जिससे हमारे समाज को फ़ायदा हो सकता है। तो जाए गरीबों में जाके बताए और रोज जाए एक घंटा पंद्रह मिनट रोज पाँच, जब पाँच मिनट का आदेश है तो पाँच मिनट टाइम दे। ये सारे जो हमें रिसोर्सेस और टाइम देना है ये बहुत वैल्यूबल, बहुत कीमती है। तो देने वाले सोचते हैं कौन जाएगा, हम तो एक दिन में पाँच हज़ार कमाते हैं, हम तो एक दिन में पचास हज़ार कमाते हैं, कौन देगा। तो वो टाइम और टैलेंट ना देकर ऊपर पैसा मार देते हैं, ज़िम्मेदारी से बचते हैं और फिर सीना तानते हैं। बाबा साहब ने पैसे के लिए कब कहा है? अगर आप एक घंटे लोगों की सेवा करोगे, जो काम आपको आता है, तो एक घंटे में जो कमाओगे वो पैसा जो है वो सेवा के रूप में जाता है। मगर आप एक घंटे सवा घंटे काम ना करके दो चार सौ पाँच सौ रुपये दे देते हैं तो वो सेवा हो जाती है। तो ऊपर से ये भी रहता है कि हमारी पर्ची कटी है। तो इसको लेने समाज नहीं आया कभी, क्योंकि समाज के लिए आदेश था, समाज तो कभी बना नहीं। तो दल्ले आ गए, तो दलाल आ गए, तो सारे के सारे बहुत ज्यादा घटिया जिन लोगों ने ये जहर फैलाया, जिन लोगों ने हमको यहाँ तक पहुंचाया, वो आ गए। एक लड़का जो बहुत निखट्टू और बहुत बेकार है, मेरे पास आया और आके वो कहने लगा जी कि मेरे को चंदा दो, मैं बुद्ध का एक रंगारंग कार्यक्रम, एक फेस्टिवल गीत संगीत का लगाता। मुझे पता था कि वो लड़का अच्छा नहीं है, उसने ग्रुप बना रखा है, चार पांच उसने ऐसे इकट्ठे कर रखे हैं, तो दारू पीते हैं, दारू पी के डांस करते हैं और भी व्यभिचार करते हैं। धम से तो दूर दूर तक उनको ये भी नहीं पता कि धम होता क्या है, धम का मतलब क्या है। तो मैंने उससे कहा कि भाई मैं इस तरह से पैसे नहीं देता।
तो उसने फिर एक कहानी सुनाई कि जी मैं पैसे लेके जाऊँगा। तो मैंने कहा भाई कैसे लेके जाएगा, अगर तू मुझे कन्विंस कर देगा तो मैं तुझे पैसे दूँगा। तो उसने मुझे एक कहानी सुनाई कि जी मैं जहाँ पैसे लेने के लिए जाता हूँ वहाँ लोगों को कहता हूँ कि देखो तुम्हारे बाप दादा मरे का मांस खाते थे और ऐसे ऐसी हालत थी और औरतों की ऐसी हालत थी और आज तो मैं जो सारा मिला है ये डॉक्टर Ambedkar की वजह से मिला है और तुम डॉक्टर Ambedkar के गद्दार हो जो पे बैक नहीं करते हो, देते नहीं हो, और तुम्हारे पास ये स्कूटर है और ये घर है और ये मकान है, ये सब डॉक्टर Ambedkar का है और तुम डॉक्टर Ambedkar के नाम पे दस हजार रुपये नहीं दे सकते। मैं उसका इतना जलील करता हूँ कि वो अपनी जलालत की वजह से मेरे को पाँच दस हजार रुपये दे देता है। ये जलील करने का और जलालत करने का उन लोगों का धंधा है, ये ठगी का ये ठीक उसी प्रकार है इमोशनल ब्लैकमेल और इमोशनल पूरी गद्दारी है बाबा साहब के साथ। और इस पैसे को ले जाकर वो रंगारंग कार्यक्रम करते हैं जो पचास हजार में हो सकता है, साठ हजार में हो सकता है, और बाकी पैसा वो पूरे साल मौज मस्ती में करता है, कोई हिसाब नहीं देता। इस धंधे की वजह से इस धंधे में उतरकर परिवार के परिवार आ गए और परिवारों में बट बट के अलग अलग धंधे होने लगे। वो आपस में झगड़ा करते हैं, मगर हमको कभी ये नहीं कहते कि वो पैसे की वजह से झगड़ा कर रहे हैं। सारे जितने भी संगठनों में ये संख्या बड़ी है, जो उनतीस लाख संगठन है और जो चार लाख एक्टिव हैं, अगर आप इनकी जड़ में जाएँगे तो आपको पता चलेगा कि इनका पहला कारण सबसे ज्यादा मजबूत है कि ये हर साल पैसे के लिए झगड़ते हैं, लड़ते हैं। पैसा बहुत अनाप शनाप आता है, उसको अनाप शनाप तरीके से बहाते हैं, खर्च करते हैं, उसमें पूरी अय्यासी करते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियां आती हैं उनकी, बड़े बड़े उनके शौक हैं, बड़े बड़े मोबाइल हैं, बड़े बड़े होटल में खाना खाते हैं, और वो ऐसा तामझाम दिखाते हैं जैसे करोड़ रुपया खर्च हो गया। अभी डॉक्टर्स की मीटिंग हुई है, 300 से ऊपर डॉक्टर्स लखनऊ में आए थे। बहुत सिंपल जरूरी सारी चीजें आई थी और एक रुपया लिया नहीं किसी से इस बात के लिए कि क्या करना है। सब आए, अपनी कुर्सी का बैठने का पैसा दिया उन्होंने और अपना खाने का पैसा दिया, और डॉक्टर हिसाब बना रहे हैं, पैसा बचेगा तो वापस हो जाएगा और कम पड़ेगा तो डॉक्टर दे। और इतनी सस्ते में मीटिंग हो गई वो, उसी मीटिंग को अगर ये दलाल लगाते, अगर ये लोग लगाते तो वो मीटिंग में कम से कम पचास लाख रुपए इकट्ठा करते, और पचास लाख की मीटिंग कहीं होती नहीं है। ये रामलीला मैदान के अंदर मीटिंगों के धंधे चल रहे हैं, चलते रहे धंधे, हमें कोई ऐतराज नहीं है, लोग खाएं कमाएं मौज करें, मगर जिस बाबा साहब के नाम पर वो खाते हैं उस बाबा साहब के बच्चे तो खत्म हो लिए, उस बाबा साहब का समाज तो खत्म हो लिया, उस बुद्ध का समाज तो खत्म हो लिया, उसकी चिंता कोई नहीं कर रहा है। तो उस समाज को खुद अपनी चिंता करनी चाहिए। उस समाज को चिंता करने के लिए यहाँ बहुत सारे लोग आ गए और बहुत सारे लोग बैठ गए। उन लोगों ने चिंता की कि कैसा कैसा हो गया कि संगठन हमारे सबसे ज्यादा, जागृति हमारी सबसे ज्यादा, जगह हमने सबसे ज्यादा रहे हैं, इतना जोर जोर से पढ़ाते हैं, पूरे दिन दुश्मन दुश्मन करते हैं, पूरे दिन एक ही चीज बताते हैं, तो अधिकार बचने चाहिए। किसान एक साल के लिए तो इकट्ठे हुए, अपने अधिकार बचा के ले गए। हम तो सत्तर साल से लगातार लगातार इकट्ठे करने का पूरा ड्रामा कर रहे हैं, पूरा नाटक कर रहे हैं। तो हमारे तो अधिकार सत्तर बार बचने चाहिए थे कम से कम। अगर एक साल के हम आंदोलन पर भी लगाए तो भी पूरे देश में सबसे ज़्यादा हमारे लोग होते हैं। तो इतने ज़्यादा संगठन है, इतना ज़्यादा काम चल रहा है तो अधिकार तो इतने ज़्यादा हो जाने चाहिए थे कि भारत में संविधान के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा अधिकार हमारे पास होते, हम सबसे ज़्यादा रिच और मालदार होते, सबसे ज़्यादा खेत खलियान होते, सबसे ज़्यादा इंडस्ट्री होती, सबसे ज़्यादा बच्चे हमारे पढ़े लिखे होते, मगर हो उल्टा गया। जैसे जैसे संगठन, जैसे जैसे राष्ट्रीय अधिवेशन, जैसे जैसे अधिवेशन, जैसे जैसे सम्मेलन, जैसे जैसे राजनीतिक पार्टी जैसे जैसे बढ़ती गई, जैसे जैसे हम चंदा देते गए, जैसे जैसे हम उनकी मीटिंगों में आते गए, और हम इतने ज़्यादा इमोशनल हैं, हम ये कहते हैं, हम तो सबके साथ हैं, हम किसी की बुराई नहीं है, सबके साथ हैं। भैया तुम भी करो, तुम भी बहुत बढ़िया करो, तुम्हारे साथ नहीं है, तुम भी करो, तुम भी तुम्हारे साथ नहीं है, तुम भी करो, तुम्हारे साथ नहीं है। भैया इलाज अगर 20 हॉस्पिटल में कराओगे और मरीज़ को बार बार 20 हॉस्पिटल में लेके जाओगे, मरीज़ तो वैसे ही मर लेगा, आने जाने में मर लेगा, इलाज तो उसका होगा क्या? ये इलाज कराने के लिए बाबा साहब ने, ज्योतिबा फुले ने, पेरियार साहब ने, कबीर दास ने, भगवान बुद्ध ने, सबने एक ही सेंटेंस कहा, आपको इकट्ठा रहना है तो एक ही जगह रहना है तो वहीं इलाज करना है, सबको वहीं आना है, डॉक्टर को भी वहीं आना है, इंजीनियर को भी वहीं आना है, वकील को भी वहीं आना है, मरीज़ को भी वहीं आना है, पेशेंट को भी वहीं आना है, पुलिस को भी वहीं आना है, किसान को भी वहीं आना है, मजदूर को भी वहीं आना है, छात्र को भी वहीं आना है, महिला को भी वहीं आना है, धम्म को भी वहीं आना है, संविधान को भी वहीं आना है, सभी को एक ही जगह आना है, एक ही जगह इकट्ठा होना है। ये बात सब जानते हैं और जो इसको मानते हैं और जो इस पर काम करते हैं, उनकी बहुत सारी इंडस्ट्री है, उनके बहुत सारे कॉलेज हैं, उनके सारे बच्चे विदेशों में पढ़ रहे हैं, उनके पास बहुत सारी कार है, उनके पास नौकरियाँ ही नौकरियाँ हैं, उनके पास पैसा ही पैसा है, उनके पास में बहुत बढ़िया बढ़िया घर हैं, उनके पास कोठियाँ ही कोठियाँ हैं, उनकी सड़क भी अलग बन गई है। ये जो एक्सप्रेस वे बन गए हैं ये आपके लिए नहीं है, ये एक्सप्रेस वे पे दो रुपए किलोमीटर के हिसाब से चलने का रेट है। आप अगर कार टूटी फूटी लेके चलेंगे और आपने एक एक लाख रुपए की कार खरीद के चार चक्कर लगा दिए तो आठ हज़ार रुपए देने पड़ेंगे आपको। इतने की कार नहीं है जितने का उस पर चलने का किराया है। और उस पर जो होटल बने हुए हैं उनमें बाथरूम जाने के भी रेट हैं, वो कॉफी भी वहाँ पर सौ रुपए की, डेढ़ सौ रुपए की मिलती है और खाने की जो साधारण थाली है वो भी तीन सौ रुपए की मिलती है। आपके रास्ते तो वो हैं जिनमें सिंगल लेन है और जिनमें खूब ट्रैफ़िक है और आने जाने में तीन गुना समय लगता है। इसलिए अच्छी तरह से इस बात को जान लें कि हमारे सारी चीज़ें लगभग जा चुकी हैं।
और इन जाने के लिए हमें श्रेय दुश्मन को या किसी ऐसे व्यक्ति को जिसको बार बार हमें बताते हैं, हमारे लोग, वो नहीं है इसके जिम्मेदार। इसके लोग हमारे ही जिम्मेदार हैं, क्योंकि वो इकट्ठे नहीं हुए। उनको कितनी बार कहा, भैया तुम संगठन बनाते हो तो तुम खुद संगठित क्यों नहीं होते? तुम संगठन बनाते हो तो खुद इकट्ठे क्यों नहीं होते? तो वो संगठनों में दुश्मनी पैदा करके रखते हैं। एक संगठन दूसरे दुश्मन को, दूसरे संगठन को दुश्मन बताता है। एक ही दिन में एक एक शहर में चार चार संगठन अलग अलग कार्यक्रम लगाते हैं। संविधान दिवस मनाएँगे तो एक ही संगठन, एक ही शहर के अंदर चार चार पाँच पाँच संगठन मनाते हैं। उनसे कोई जाके पूछे कि तुम्हारा संविधान अलग है? क्या उसके संविधान में कुछ और लिखा हुआ है? या तुम संविधान क्या वहाँ से अफ़गानिस्तान से लेके आए थे? इसका वो जवाब नहीं देंगे। उनसे पूछो क्या ये संविधान जो आपके पास है, जिसका तुम डे मना रहे हो, क्या बाबा साहब का नहीं है? इसका जवाब नहीं देंगे। क्योंकि हमारे जो लोग हैं, वो कोई पूछते नहीं। जब संविधान दिवस मनाना है तो एक शहर में एक होना चाहिए। तो एक शहर में अगर चार होते हैं तो चार टुकड़े हैं तो संविधान के चार टुकड़े आपने कर दिए तो संविधान क्या बचाओगे? संविधान के तो पहले ही चार टुकड़े कर दिए, किताब ही फाड़ दी आपने तो। आपने तो संविधान में विदा पीपल की जो अवधारणा है, जो संघीय शक्ति की अवधारणा है, जो भारत गणराज्य संघ की अवधारणा उसके तो पन्ने पन्ने फाड़ दिए आपने। क्या संविधान बचेगा? क्या संविधान दिवस मनाओगे? पर कोई कहने वाला, सुनने वाला है ही नहीं। पैसा ले जाते हैं, कोई कहने वाला, सुनने वाला नहीं है। तो इन संगठनों को बुलाया गया, इनको कहा गया। सारे संगठन आए, हमारे पास रिकॉर्डिंग है। खूब इनकी दावत की, इनके खूब हाथ जोड़े, इनसे कहा, भाई इकट्ठे हो जाओ, हम मारे जा रहे हैं। भाई इकट्ठे हो जाओ, हम मारे जा रहे हैं। तो हमने सोचा कि भाई ये हम मारे जा रहे हैं, इसलिए इन पर असर नहीं पड़ रहा। क्योंकि हम मारे जा रहे हैं, हम मर जाए, कोई दिक्कत नहीं, ये तो उनका काम है, चल रहा है, इनका तो चंदा आ रहा है, मज़े आ रहे हैं इनके तो। तो हमने बात बदली। हमने उनसे कहा, भाई आप मारे जा रहे हो, अब बच जाओ। तो उन्होंने कहा, हम कैसे मारे जा रहे हैं? अरे भाई तुम नेता हो तो नेता तो तभी होता है ना जब उसकी प्रजा हो, जब उसकी जय जयकार करने वाले, जयकारा लगाने वाले, उसका चंदा धंधा करने वाले, उसका झंडा उठाने वाले, उसकी रैली में आने वाले, उसके मेले में आने वाले, उसका नाम जपने वाले, उसका काम करने वाले होते हैं। जब हम ही नहीं बचेंगे तुम कहाँ से बचोगे? उनको ये बात भी समझ में नहीं आई तो हमको एक बात समझ में आ गई, भाई ये बहुत बड़ा रोग है, ये बुद्ध ने बताया है, ये प्रशंसा, ये प्रधानी, ये प्रेसिडेंटशिप, ये ऊपर बैठना, ये बीच की कुर्सी पे बैठना, ये मान का सम्मान का अभिमान, ये बुरे रोग हैं। तो दस मार बुद्ध ने बताई हैं। बुद्ध से बेहतर कोई भी दुनिया के अंदर फिलोसफर नहीं है, बताने वाला नहीं है कि ये चीज़ कैसे कैसे, एक एक चीज़ बताई हुई है। तो उसमें एक प्रसिद्धि की मार भी है। तो प्रसिद्धि के बारे में कहते हैं कि प्रसिद्धि ऐसा समुद्र है जिसका कोई किनारा नहीं होता, यानी कि जो एक बार प्रसिद्धि के चक्कर में फंस जाए फिर वो किनारे नहीं है उसका, फिर वो उसका मरना तय है। तो ये बात हमें समझ नहीं आई, मगर अभी जो हमने मीटिंग की लखनऊ के अंदर डॉक्टर्स की, तो हमें एक बात समझ में आई। हमने कई लोगों को कहा जो बड़े प्रसिद्ध लोग हैं, जो बीच की कुर्सी पे बैठते हैं, जो जिनके बड़े नाम हैं, जो लोगों को बहुत ज़्यादा विचार देते हैं, भाषण देते हैं, भाई वहाँ तीन सौ, साढ़े तीन सौ डॉक्टर आ रहे हैं, आप लोग आना। और उनको ये बता दिया, भाई नियम ये है कि अपना खाना और अपनी कुर्सी का पैसा देना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ नियम हुई है, हम चंदा इकट्ठा नहीं करते किसी सब अपना अपना देते हैं। तो उनके साथ में दिक्कत आ गई। वो कहते हैं कि भाई हम तो आपने इतने ऊँचे पहुँचा दिए, इतने ऊँचे पे बैठा दिए, इतनी ऊँची कुर्सी बैठा दिए कि हम नीचे कैसे बैठे? ये एक नई समस्या है उनके साथ में कि समाज ने उनको, समाज ने बैठाया नहीं बैठाया वो तो अलग बात है, मगर वो खुद बैठ गए ऊँची कुर्सी पर जाके, वो ना आए भैया नीचे, उनको समाज से कोई लेना नहीं है, वो नीचे बैठने को तैयार नहीं है। और जो नीचे बैठेंगे वही बचेंगे, ऊपर वाले तो मारे जाएँगे, क्योंकि नीचे बैठने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा है और वो बढ़ती जा रही है, वो बढ़ती जा रही है, वो बढ़ती जा रही है। समझ में आ गया कि अगर ज़मीन से चिपट जाएँगे तो बच जाएँगे। बम भी जब फटता है तो जो जो ज़मीन के अंदर घुस जाता है वो बच जाता है। जानवर भी जब भूकंप आता है तो ज़मीन के अंदर जो होते हैं वो बच जाते हैं। ज़मीन के अंदर जब भी कहीं कोई आपात स्थिति आती है, बिजली भी कड़कती है, जो ज़मीन के अंदर घुसता है वो बच जाता है, और जो तना खड़ा रहता है वो बिजली लपेट लेती है उसको, उसको सुनामी लपेट लेती है, उसको आंधी लपेट लेती है, उसको उसको पेड़ गिर जाता है उसके ऊपर, उसको बाढ़ खा जाती है। इसलिए भैया ज़मीन पर रहेंगे तो बच जाएँगे। इस ज़मीन पर रहने का ही समण संघ है। समण संघ में कोई ऊपर चढ़ने का सिस्टम ही नहीं है, सबको ज़मीन पर रहना है, क्योंकि समण संघ का जो नियम है वो नियम हमने नहीं बनाया, हमें इतनी अकल नहीं है, वो नियम हमारे महापुरुषों ने बनाया। कोई आदमी कह सकता है बुद्ध समर थे, तो बुद्ध ने भिक्षुओं के नियम बनाए, भिक्षुणी के नियम बनाए, उपासक उपासिका के नियम बनाए, जो चलते हैं, जो लिखित में, मगर वो सारे नियम पुराने हैं जिसमें बुद्ध ने भी पालन किया जब वो सिद्धार्थ गौतम थे, और उससे पहले ये नियम चल रहा है और बहुत पहले से चल रहा है। इसकी हिस्ट्री इतनी प्राचीन है जितनी आदमी की प्राचीन सभ्यता है, और प्राचीन सभ्यता आदमी से भी पुरानी ये समर संघ है, क्योंकि ये समर संघ बंदरों में और ये समर संघ जानवरों में और ये समर संघ चींटियों में और ये समर संघ वन मानुषों के अंदर मिलता है। वो इकट्ठे रहते हैं, संघ में रहते हैं। सारे जानवर इसलिए प्रकृति में बचे हुए हैं क्योंकि वो इकट्ठे रहते हैं। जानवरों की तो बात छोड़ दें, जो पेड़ पौधे हैं उनको वो भी झुंड में मिलते हैं, वो बचे रहते हैं। पेड़ पौधे तो फिर भी मज़बूत होते हैं, वो जो झाड़ियाँ होती हैं पतली पतली वो भी बची रहती हैं जो झुंड में रहती हैं, इसलिए उनको झुंड बोलते हैं। झाड़ियाँ जहाँ रहती हैं उसको झुंड बोलते हैं, तो जो झुंड में रहता है वो बच जाता है। तो एक बहुत बड़ा फ़ायदा है संघ में रहने का कि जानवर भूखा रह सकता है मगर ज़िंदा रहेगा, चींटी भूखी रह सकती है मगर संघ में मिल बांट के खाती है, बच जाती है। तो बंदर झुंड में अगर उनको कहीं एक फल मिलता है तो उस पर ज़िंदा रह लेते हैं, क्योंकि वो छोटा बच्चा जो होता है उनको सबको बांट के खा को लेते हैं। तो ये समण संघ में रहने का तरीका प्राकृतिक है, हमारे पूर्वजों में हमारे जीन से आया है, हमारे बचने से आया है और पूरी दुनिया का तरीका है। ऐसा भी नहीं है कि भारत में हमारे लोग हैं जो उन्हीं का है, बस हमारे यहाँ समण संघ का है। तो बाकी लोगों ने इस संघ को सीखा और जाना।
और हमारे लोगों ने तो इसको दुनिया भर में फैलाया। जो समण संघ के नियम है वो पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। तो इसका तब भी कोई लीडर नहीं होता, बंदरों के झुंड का कोई लीडर नहीं होता, चींटियों के झुंड का कोई लीडर नहीं होता, मगर वो एक दूसरे के पीछे चलती रहती है, पीछे चलती रहती है। जहाँ उनको खाना मिलता है वो फटाफट दूसरे को बता देती हैं तो खाना लेने आ जाती हैं। तो इसका मतलब यहाँ कोई नेतागिरी नहीं होती। ये नेतागिरी जो आई है ये बाहर से आई है। ये दरअसल नेतागिरी वहाँ से आई है जहाँ से ये भुखमरे लोग आए हैं। वहाँ पर ये लूटपाट करते थे और जो सबसे ज्यादा तगड़ा लूटपाट करने वाला होता था उसको ये नेता बताते थे। और ऐसा जिक्र हमारे इन जो पुरानी किताब है उसमें लिखा हुआ है कि बाहर से आए लोग अपने नेता को इंद बोलते हैं, इंद बोलते हैं। तो ये जो हीरोशिप है, ये जो वर्शिप है और ये जो ये जो नेतागिरी है और ये जो व्यक्तिवाद है, ये जो राजावाद है, राजतंत्रवाद है, राजकुमारवाद है या जो किंगडम है, ये सारी सारी बाहर की फिलोसफी है, हमारी नहीं है। क्योंकि लुटेरों को एक सरदार की आवश्यकता होती है, मगर जो लोग शांति प्रिय होते हैं, जो समण होते हैं, उनको कभी भी किसी नेता की आवश्यकता है ही नहीं, क्योंकि सारे समान हैं। इसलिए भारत में सारे के सारे समण संघी हैं। तो यहाँ का ना पैसा लेते हैं, ना यहाँ नेता बनता है, यहाँ या यहाँ कभी नेता बन भी नहीं सकता। तो यहाँ हमेशा समानता रहती है। यहाँ कोई किसी ना बड़ा है ना छोटा है। उम्र में छोटा बड़ा हो सकता है, जानकारी में छोटा बड़ा हो सकता है, मगर इज्जत में छोटा बड़ा नहीं है। इसलिए समर संघ विदा पीपल में एक नियम ये बना कि जो मैन है, जो आदमी है, पुराना नियम है, बस उसमें हमने सर और बहन जी करके पास हुआ है वो हाउस के अंदर, कि जो आदमी है वो एक दूसरे को सबको सर कहेंगे, छोटा है या बड़ा है, पढ़ा है लिखा है, जैसा भी है। और जो महिला है उनको बहन जी कह के बोलेंगे। पुराना नियम तो और भी गजब का था। पुराने नियम में जितने टीचर होते थे वो सबको भंते कह के बोला करते थे। भंते मतलब जिसका भय का अंत हो गया है, तो सब एक दूसरे को भंते कह के बोलते थे। तो ये बुद्ध सबको भंते कहते थे, सारे लोग बुद्ध को भंते कहते थे। तो बराबर समानता चलती थी वो नियम। समानता, अगर समानता की बात करते हैं, संविधान करती हैं, तो वो हमारी भाषा में, हमारे व्यवहार में आना चाहिए। मगर यहाँ क्या है, हमारे लोगों ने क्या किया, अगर आपने पीछे प्रधान जी आगे प्रेसिडेंट साहब और कुछ नहीं लगाया और जो बीच कुर्सी बैठा है उसको आपने भाई साहब भी बोल दिया तो बुरा मान जाएगा, भाई साहब में भी, भाई साहब में भी बुरा मान जाएगा। उसको आपको प्रधान जी और प्रधान साहब और प्रेसिडेंट साहब ही कहना पड़ेगा और मानने पर पता नहीं क्या क्या कहना पड़ेगा, तब जाके वो मानेगा। आपने भाई साहब कह दिया तो भाई साहब नहीं है आपका, अजमा के देख लेना इस बात को। भाई साहब कहोगे दोबारा बात ना करे आपसे, हम इतने बड़े आदमी, हमको भाई साहब कह दिया, हम तेरे भाई साहब लगते हैं क्या, हम तो तेरे बहुत बड़े आदमी है भैया, मान्यवर बोल, महोदय बोल। ये बीमारियाँ सारी बाहर से आई हैं, हमारे यहाँ ये बीमारी है नहीं। इसीलिए जितने भी श्रमण संघ में लोग हैं, वो सारे लोग बहुत ज़्यादा मालदार रहते थे, क्योंकि व्यापार है तो वो एक दूसरे को फटाफट फटाफट बताते थे, ये काम करना है तो काम सिखाते थे। तो समण संघ में सारे लोग पढ़े लिखे भी थे पहले, क्योंकि अशोक की जो पत्थर की किताबें हैं वो सारी सारी हमने लिखी, तो पढ़ने वाले भी हम ही थे। तो समण संघ में सारे के सारे व्यापारी भी थे। तो व्यापारी कितने बड़े बड़े, सुदत्त जैसा व्यापारी जिसने बुद्ध को अपने यहाँ अपने शहर में बुलाने के लिए एक बाग खरीदा, और जब बाग के मालिक ने बाग बेचने से मना कर दिया तो उसने कहा कीमत बोल, कुछ तो कीमत होगी। तो बाग का मालिक जो एक राजकुमार जैत था, उसने कहा कि अगर तू सोने के सिक्के ज़मीन पर बिछाता चला जाएगा तो जितने सोने के सिक्के बिछा देगा उतनी ज़मीन तेरी। तो सुदत्त यानी जो अनाथ पंडक था, उसने कहा डन हो गई, डील पक्की हो गई, लाओ भाई गाड़ी भर भर के लाओ। और गाड़ी भर भर के सोने की दनार आने लगी और वहाँ जो स्वर्ण मुद्राएँ होती थी बेचने लगी। वो भौचक्का रह गया, मैंने क्या बोल दिया, उसका दिमाग खराब हो गया कि ये इस ज़मीन को सोने से खरीद रहा क्यों खरीद रहा है। उसको बताया कि यहाँ बुद्ध हज़ारों लोगों को शिक्षा देने वाले हैं, यहाँ समण संघ बहुत बड़ा होने वाला है, यहाँ संघ बहुत बड़ा होने वाला है, यहाँ हमारी जो जीवन में दुख है उनका दुख का मुक्ति का द्वार आने वाला है, हम सब लोग यहाँ प्रॉस्परस होने वाले हैं, हम सब लोग सुखी होने वाले हैं। तो उसने कहा बाकी ज़मीन जो कोना बचा मेरी तरफ़ से। तो हमारा डॉक्टर कितना ज़बरदस्त, जीवक नाम का, इतना ज़बरदस्त जो उस जमाने में खोपड़ी खोलकर ऑपरेशन करता था, बीनता था और खाट से बाँध देता था, दस दिन तक खोलने नहीं दे, खोपड़ी नहीं हिलाने देता था दस दिन तक। उसने बुद्ध का इलाज किया। तो वो डॉक्टर ही पढ़ के आया हमारी यूनिवर्सिटी से, कहाँ से? तक्षशिला से पढ़ के आया जो अफ़गानिस्तान में। तो कितने डॉक्टर पढ़ के आए, तो डॉक्टर कोई और होता ही नहीं था हमारे अलावा। तो हमारे इंजीनियर कितने गजब के, साथ सारे के सारे जो बैलगाड़ी बनाते थे, जो एक से एक बढ़िया चीजें काश्तकारों की, किसानों की बनाते थे। तो हमारे किसान कितने बढ़िया, जो धान इतना बोया करते थे कि धान ही धान होता था, धन धान्य से भरपूर, धन भी धान को बोलते थे, धन धान्य से भरपूर। तो खेत हमारे ही सारे के सारे। तो राजा कौन होता था? हमारा श्रवण राजा होता था। बाद में अशोक हुआ, उससे पहले राजा थे नहीं, उससे पहले गण व्यवस्था थी, तो हमारे राजा रहे। तो सेना किसकी? सेना हमारी, हम सेनापति, हम ही सैनिक। तो ऐसा कौन सा काम था जो अशोक के दरबार में हमने नहीं किया? तो राज दरबार भी हम, मंत्री भी हम, तो सिपाही से लेके मंत्री से लेके संतरी तक, पढ़ने से लेके पढ़ाने से लेके शिक्षा से लेके व्यापारी से लेके सब हम। तो फिर अचानक हम को बाबा साहब को उठाना क्यों पड़ा? क्यों बाबा साहब ने हमें उस स्थिति से उठाया जब हमारे आगे हांडी और पीछे झाड़ू होती थी? हम इस मुद्रा में कैसे पहुँचे, इस अवस्था में कैसे पहुँचे? इसका जब अध्ययन करते हैं तो हम ये पाते हैं कि जब हम बाबा साहब ने उठाए तब हम 6743 टुकड़ों में बटे हुए थे और उन टुकड़ों के नाम भी थे। वो टुकड़े किसने कर दिए उस समय से लेके यहाँ तक? ये अगर आपको समझ में आ जाएगा कि हमारे टुकड़े कैसे हो गए तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि हमारे संघ के टुकड़े हुए हैं, यानी कि हमारे संघ के 6743 टुकड़े हुए हैं। हम संघ थे, समण संघी थे, वहाँ एक से हमारे दो और दो से चार और चार से आठ और आठ से सोलह हुए हैं।
होने का एक कारण जो सबसे बड़ा है वो ये है कि हम इकट्ठा बैठना और इकट्ठा खाना भूल गए। हम इकट्ठा बैठना, इकट्ठा बातचीत करना भूल गए। हमारे अंदर किसी ने शराब, किसी ने व्यभिचार, किसी ने झूठ, किसी ने पाप, किसी ने ये सारे व्यभिचार हमारे अंदर भर दिए और ये ईगो आ गया, अहम आ गया। यही अहम और ईगो आज उनतीस लाख संगठनों में जा चुका है। यानी छह हज़ार सात सौ तैतालीस टुकड़ों से बढ़कर हम उनतीस लाख टुकड़ों में बढ़ चुके हैं और चार लाख टुकड़े हमारे हमेशा काम करते हैं। यानी हमारे चार लाख टुकड़े हुए पड़े हैं जो बहुत ज़्यादा संख्या में और वो अलग अलग काम करते हैं, उनका ईगो अहम उनको इकट्ठा नहीं होने दे रहा। ये बात क्योंकि समण संघ हमारा था, उनको पता भी नहीं है, वो जानते भी नहीं है, क्योंकि किसी ने कह दिया होगा बुद्ध की बात है तो धर्म की बात है, ये तो रिलीजन है। बुद्ध रिलीजन नहीं है, बुद्ध की एक बात भी रिलीजन नहीं है। रिलीजन वो होता है जो जिसपे जो जनरेशन है वो रिलाई करती है, यानी विश्वास करती है। यहाँ विश्वास करने के लिए नहीं कहा है बुद्ध ने, यानी जिसपे आप जिस जेनेसिस पे आप रिलाई करते हैं उसको रिलीजन बोलते हैं, रिलाई करते हैं। मगर यहाँ तो विश्वास करने के लिए बुद्ध ने कहा नहीं, यहाँ तो बुद्ध कहते हैं ऐही पस्सो, आओ और देखो, ऐही पस्सी को आजा देख ले। तो समण संघ कहता है एक सौ निन्यानवे आदमी है कि आ जाओ और सारे के सारे समण संघ में आओ और देखो, अच्छा लगे तो काम करो, अच्छा ना लगे तो कोई बात नहीं, चले जाना, फिर दोबारा आके देखना, फिर दोबारा देखना, क्योंकि पैसा नहीं है, मेंबरशिप नहीं है, तो समण संघ में आने जाने के लिए कोई मना ही नहीं है, तो समण संघ का कोई मालिक नहीं है, संघ का मालिक संघ होता है। इसलिए जब कोई मालिक नहीं है तो आपका राइट बाई बर्थ है, यानी समण संघ में जो आपका राइट है वो बाई बर्थ है। अगर आप समण संघ में पैदा हुए हैं, समण हैं, S C S T OBC हैं, तो आप समण संघी पैदाइशी हैं। यहाँ एक सौ निन्यानवे, एक सौ अट्ठानवे लोगों में से कोई आपको ये नहीं कह सकता कि जूम मीटिंग आपकी नहीं है, आपको कोई नहीं कह सकता जब तक आप संघ के विरुद्ध काम ना करें और संघ आपको निकाल ना दे, तब तक। जैसे बुद्ध को निकाला था, जैसे सिद्धार्थ गौतम को निकाला था, ऐसे अगर कलेक्टिव डिसीजन ना हो जाए तो यहाँ के नियम बड़े मस्त हैं, बहुत बढ़िया है। क्या करना चाहते हो? बहुत सारे लोग पूछते हैं उद्देश्य क्या है समण संघ का। अरे भैया, उद्देश्य तो सुखी होने का है, उद्देश्य तो जो पुराना गौरव है उसको प्राप्त करने का है, उद्देश्य तो जो पुराना संघ है उसको प्राप्त करने का है, उद्देश्य तो फिर एक बार दोबारा से इकट्ठा होकर हमेशा के लिए इकट्ठे होने का है, उद्देश्य तो सारी शिक्षा लेने का है, उद्देश्य तो भैया सारा बिजनेस लेने का है, उद्देश्य तो हर चीज सीखने का है, उद्देश्य तो बड़े छोटे से हमारे। तो लोग कहते हैं राजनीति में आ जाओ। अरे भैया, राजनीति समर संघ के अंदर होती है। जो प्रसन्नजीत है वो प्रसन्नजीत राजा था, राजा से राजनीति चलती है। और बुद्ध जब पढ़ाते थे तो वो समण संघ के साथ नीचे बैठता था। बुद्ध भी समण संघ में है, राजा भी समण संघ में है, तो राजनीति समण संघ से बाहर नहीं है राजा की नीति। मगर राजा मानता वही था जो संघ बोलता था। बुद्ध ने कह दिया राजन ये नियम तो ऐसे नहीं है, ये नियम तो ऐसे है, तो राजा कहता था आप ठीक कहते हैं, ये नियम ऐसा ही है। तो समण संघ का आदेश हो गया तो बात खत्म हो गई।
तो राजनीति करने की आवश्यकता नहीं है। राजनीति तो आपके साथ में आपके पीछे पीछे दौड़ दौड़ेगी, राजा तो आप पीछे पीछे बन के दौड़ोगे। अगर अगर उद्देश्य आप एक लेके चलोगे तो एक उद्देश्य पूरा नहीं होने देंगे वो लोग, क्योंकि उस उद्देश्य को पूरा करने के लिए हज़ारों घटक बने हुए हैं, हज़ारों संगठन बने हुए हैं। राजनीति करना चाहोगे उसके हज़ारों संगठन है हमारे। अगर आप एजुकेशन में करना चाहोगे तो हज़ारों तरह के लोग एजुकेशन में काम कर रहे हैं। अगर आप सामाजिक स्तर पर क्रांति करना चाहते हो, सांस्कृतिक क्रांति करना चाहते हो तो उसके हज़ारों संगठन बने हुए हैं। अगर आप सरकारी कर्मचारियों का कोई उत्थान करना चाहते हो तो उसके हज़ारों संगठन बने हुए हैं। तो आप लड़कों की तरह कोई कोई सेना बनाना चाहते हो, कोई वॉलंटियर फोर्स बनाना चाहते हो, कोई समता सैनिक दल बनाना चाहते हो, कोई भीम आर्मी बनाना चाहते हो, कोई भीम सेना बनाना चाहते हो, तो वो हज़ारों प्रकार की बनी हुई है। टाइगर फोर्स वगैरह बहुत पहले से बनती आ रही हैं। इन सब तरीकों को आजमा के देखा जा चुका है। फिर भी कोई आदमी जिज्ञासु है, किसी आदमी को लगता है कि मैं तो करके ही मानूँगा, मैं तो बाबा साहब की बात नहीं मानता, मैं तो बुद्ध की बात नहीं मानता, तो भैया कर लो उसको और जल्दी कर लो, एक महीने में कर लो, दो महीने में कर लो, ताकि उसके रिज़ल्ट विजल्ट आप सीख लो, समझ में आ जाए। क्योंकि हम जहाँ से बाबा साहब ने उठाए थे, हम ऊपर चढ़े, अब हम नीचे आ रहे हैं। हमारी आमदनी कम हो गई, हमारे बच्चों को नौकरी मिल रही, हमारे मकान बिकने शुरू हो गए, हम कार में चलते थे स्कूटर पे आ गए, स्कूटर वाले साइकिल पे आ गए, साइकिल वाले बस में आ गए, थोड़ी देर बाद पैदल आ जाएँगे, क्योंकि किराए बहुत महँगे हो गए, सारी चीज़ें महँगी हो गई। खाने की चीज़ें इतनी महँगी हो गई हैं कि आप 500 का नोट लेके जाओ, झोले में सामान आता है, 500 का नोट गायब हो जाता है और आमदनी हज़ार रुपये रोज की नहीं है। तो जब आमदनी ज़्यादा हो जाएगी, खर्चा कम हो जाएगा और साथ में व्यसन भी होंगे, शराब के, गुटखे के, सिगरेट के और इन फालतू की चीज़ों के खरीदने के, महँगे महँगे कपड़े, महँगे महँगे शौक भी होंगे, तो जल्दी गरीबी आएगी। तो फिर भी आप कहोगे कि बाबा साहब ने कहा है पढ़ाना है तो भैया पढ़ाओ, तो एक करोड़ में आप अब डॉक्टर बनाओगे और पचास लाख में इंजीनियर बनाओगे। तो इतना पैसा बनाने के बाद भी अच्छा है कि बच्चा पढ़ गया, तो इतना पैसा आना तो चाहिए। एक करोड़ रुपया आपने खर्च किया पाँच साल तक, पाँच साल में दो करोड़ तो वैसे ही हो जाता है और नौकरी उसकी लग रही है चालीस हज़ार रुपए में, तो दो करोड़ का तो भैया ब्याज ही चार लाख रुपए महीना होता है और बच्चे को मिल रहे हैं चालीस हज़ार रुपए, तो हमारे तो तीन लाख साठ हज़ार रुपए महीने जा रहे हैं और उल्टे, और हमारा तो बच्चा भी जा रहा है साथ में, यानी हम पैसे भी दे रहे हैं और बच्चा भी दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं? क्योंकि सरकारी कॉलेज, जो सरकारी हॉस्पिटल में ढाई लाख रुपए की नौकरी मिलती थी डॉक्टर को, वो तो बंद हो रहे हैं, वो तो बिक रहे हैं सारे सारे। जहाँ प्रोफेसर बनता था हमारा, वहाँ तो प्रोफेसर नहीं बना रहे, वो तो सारी यूनिवर्सिटी बिक रही हैं, सारे डिपार्टमेंट बिक रहे हैं। तो पढ़ा लिखा बच्चा करेगा क्या? तो पढ़ा लिखा बच्चा जो हमने पचास लाख में इंजीनियर बनाया या एक एक करोड़ में हमने डॉक्टर बनाया, वो जब तीस चालीस हजार कमाएगा तो उसका डिमोशन हो गया, बारह घंटे काम करेगा, पैसा लेके नहीं आएगा, तो वो अपने बच्चों को इंजीनियर डॉक्टर नहीं बना पाएगा। तो फिर आगे कैसे बनेंगे इंजीनियर? तो खत्म हो गया, तो ग्राफ खत्म हो गया, तो दस बीस तीस साल बस ज्यादा, तीस साल में पीछे हांडी और आगे पीछे झाड़ू और आगे हांडी आ जाएगी, घर मकान बिक जाएँगे, वहीं पहुँच जाएँगे। ये प्रति क्रांति जितनी भी है, कहीं ऐसी नहीं होनी है जो आप ये सोचो कि कोई दस मिनट के अंदर कोई राज आ गया तो वो हमें कर देगा। ये ग्रेजुअली डिक्रीजिंग है, ये लगातार लगातार घटते घटते चल रही है। ये जैसे उठी थी, जैसे बाबा साहब ने उठाई थी, वैसे ही इसको डाउन किया जा रहा है। बाबा साहब ने हमको नौकरी दी, हमारी नौकरी ले ली। बाबा साहब ने हमने, बाबा साहब ने हमको पढ़ना सिखाया, हमारी हमारी पढ़ाई बंद कर दी। बाबा साहब ने हमने बोलना सिखाया, हमारा बोलना बंद हो रहा है। बाबा साहब ने हमको इकट्ठा रहना सिखाया, हम अलग अलग चले गए हैं। तो ऐसे ही प्रतिक्रांति लगातार चल रही है। अगर इसको रोकना चाहते हो और दोबारा से बाबा साहब के कारवां को फिर आगे लाना चाहते हो और आगे बढ़ाना चाहते हो तो अभी मौका है। अभी मौका है कि हम इकट्ठे हो जाए, क्योंकि संगे शक्ति होता है और शक्ति में शांति होती है। ये पूरा सेंटेंस है, यानी कि संघ में शक्ति होती है, हमको शक्ति चाहिए, और शक्ति में शांति होती है। जिन देशों के पास शक्ति है वो शांत होते हैं, जिन घरों के कुनबे बड़े और इकट्ठे होते हैं उनके पास शक्ति होती है, वो प्रॉस्परस होते हैं, शांत रहते हैं। और जो समुदाय शक्तिशाली होते हैं, इकट्ठे रहते हैं, वो शांत रहते हैं। अगर हम सब इकट्ठे हो जाएँगे तो हमारे घर में शांति हो जाएगी, फिर कोई हमको प्रताड़ित नहीं कर सकता, फिर हमारी मूछ नहीं काट सकता, हमारे बाल नहीं काट सकता, फिर चाहे घोड़ी पर चढ़ो, चाहे चाहे ऊँट पे चढ़ो, चाहे हवाई जहाज़ पर चढ़ो, कोई नहीं रोक सकता। फिर कहीं भी काम करो, किसी में दम नहीं है। ये ठीक ऐसे है जैसे अकेला पुलिस वाला जो सड़क पर होता है और वर्दी में हो उसके पास में, उसको कोई हाथ नहीं लगा सकता, क्योंकि उसके पीछे उसका पूरा डिपार्टमेंट है, उसका पूरा संघ है, इसलिए उसको कोई नहीं छेड़ सकता। वैसे ही आपकी स्थिति हो जाएगी कि आपका बच्चा या आपकी बच्ची कहीं भी जाए, हमारी बच्ची हमारा बच्चा कहीं भी जाए, उसको हाथ नहीं लगा सकता। उसको पता है कि समण संघ में ये इतने सारे लोग हैं। वैसे तो हम 120 करोड़ हैं, मगर अगर हम अभी उनकी बात ना करें जो अभी कम समझदार हैं, तो हम एससी की बात कर लें या एसटी बात कर लें तो 30 करोड़ बैठते हैं। 30 करोड़ के तो बहुत सारे देश भी नहीं है, इतने ज्यादा लोग हैं हम, सिर्फ हमको इकट्ठा होना है। तो क्या ही कह सकते हैं, इकट्ठा होने से कैसे बचेंगे। राजनीतिक पावर बड़ी दिमाग में घुसी रहती है। पढ़े लिखे मोटे मोटे तोंद वाले जो लोग हैं और जिन्होंने डिग्रियाँ ले रखी हैं, वो भी कहते हैं बिना राजनीति के कैसे करोगे। अरे भैया, किसान जो लोग हैं, कहाँ राजनीति की, राजनीतिक आदमी को मंच पर नहीं आने दिया, इकट्ठे हुए थे खाली। पहले बत्तीस संगठनों में तो कुत्ता नहीं पूछता था, जब बत्तीस संगठन इकट्ठे होकर संघ बना लिया तो सरकार पूछने लगी, खुशामद करने लगी, रोज उनके दरवाजे में सरकार खड़ी रहती थी और अल्टीमेटली सरकार को झुकना पड़ा, बात उनकी बन गई। हम लोग भी पुराने संघी हैं, हमारे जीन में संघ है, हम इकट्ठे हो जाते हैं और इकट्ठे होकर दिखाया हमने। दो अप्रैल को इकट्ठे हो गए, दो अप्रैल अट्ठारह को हमारी बात मान ली। तो ये बात तो तय है कि हमको इकट्ठा आना हो, होना आता है और दुनिया में सबसे तेज हम इकट्ठा हो सकते हैं। एक जरा सा मैसेज गया था व्हाट्सएप पे और वो सब लोगों ने फ्लैश कर दिया और इकट्ठे हो गए। इतनी जल्दी तो सेना इकट्ठी नहीं होती जितनी जल्दी हम इकट्ठे हो गए।
दुनिया में अमेरिका भी इतनी जल्दी नहीं इकट्ठा कर सकता अपनी सेना जितनी जल्दी हम इकट्ठे हो गए। तो ये हमारे जीन में है, ये हमें हमारे महापुरुषों ने बता रखा है कि आपातकाल में इकट्ठा होना है। मगर आपातकाल में क्यों इकट्ठे हों? अब मुसीबत के समय क्यों इकट्ठे हों? अगर शांति में इकट्ठे हो जाएँ, पहले इकट्ठे हो जाएँ तो आपातकाल आएगा ही नहीं। अगर हम पहले इकट्ठे हो जाएँगे तो मुसीबत आएगी नहीं, मुसीबत अपने आप निकल जाएगी। अगर हम पहले इकट्ठे हो जाते तो एट्रो atrocities S C S T atrocity जाता ही नहीं। इसके अलावा जो हमारे और जो अधिकार है वो जाते नहीं कि हिम्मत ही नहीं होती क्योंकि इकट्ठे हैं। जैसे सरदारों का कोई अधिकार नहीं जाता, वो हमेशा इकट्ठे रहते हैं, दो करोड़ मात्रा इकट्ठे रहते हैं। और यहाँ तक कि मुसलमानों का भी कोई अधिकार नहीं जाता, उनका भी संघ है। तो सिखों का संघ है, मुसलमानों का संघ है, पर हमारा संघ कहाँ है जो सबसे पहले था? वही संघ यहाँ आया, वही संघ समझ में आया कि भाई ये संघ है, क्योंकि बुद्ध जब ये कहते हैं संघं शरणं गच्छामि, तो हमारे भिक्खु कहते हैं हमारी शरण में आ जाओ। अरे भिक्खु भैया, भिक्खु की शरण में भिक्खु आएगा, आप हमें उल्टा क्यों पढ़ा रहे हो? भिक्खु की शरण में भिक्खु जाएगा, भिक्खुणी की शरण में भिक्खुणी जाएगी, हम वहाँ जाके भिक्खु थोड़ी बनेंगे। हमें भिक्खुणी, जब भिक्खु बनना होगा तो तुम्हारी शरण में आ जाएँगे, क्योंकि सामने जो होता है वो जब भिक्खु बनता है उसकी शरण में जाता है। हमें तो अपने जैसे जो गृहस्थ लोग हैं उनकी शरण में जाना है, उनको इकट्ठा होना है। वैसे चारों संघ एक साथ हैं, चाहे भिक्खु का है, चाहे भिक्खुणी का है, चाहे महिलाओं का है, चाहे पुरुषों का है, बुद्ध ने चारों को एक साथ रखा है। मगर भिक्खुओं का छोटा मोटा संघ है, हमारा तो है ही नहीं, वो तो खत्म हो चुका है। उसी को ज़िंदा करना है, और वो ज़िंदा हो चुका है, और वो इतनी तेज़ी से ज़िंदा हुआ जिसका कहीं कोई हिसाब नहीं है। जब कभी हिस्ट्री लिखी जाएगी तो इस बात में आप देखना कि सात महीने में और आठवां महीने चल रहा है, साढ़े तीन सौ डॉक्टर अगर इकट्ठे होते हैं, देश में आज तक इकट्ठे नहीं हुए। क्यों? क्योंकि आज तक जिन्होंने इकट्ठा किया वो संघ के तहत इकट्ठा नहीं किया। वो कह रहे हैं मेरे पास आ जाओ, पैसा तो मेरे को और मेरी बात मानो। संघ में ऐसा नियम नहीं होता, इसलिए लोग इकट्ठे नहीं होते। मगर पहली बार हुए तो इंजीनियर भी इकट्ठे होंगे, अब अब वकील भी इकट्ठे होंगे, अब महिला का भी संघ है वो भी इकट्ठे होंगे, जो बुज़ुर्गों का संघ है वो भी इकट्ठा होगा, सब धीरे धीरे करके इकट्ठे होंगे और बहुत ही से सारे इकट्ठे हो रहे हैं। इस यकीन, इस विश्वास को अगर देखना हो तो लगातार लगातार आप मीटिंग आके देखते रहिए। बहुत तेज़ी से अभी तो महाराष्ट्र में कमाल होने वाला है, क्योंकि महाराष्ट्र के लोग तो पहले से ही संघ के नियम जानते हैं। बस उनको ये बताना है कि हम समर संघी हैं और हम संघी हैं और हम ही इस देश के मालिक हैं और हमें अपने उद्धार के लिए बस इकट्ठा होना है। इसीलिए बार बार हम कहते हैं जुड़ना है, जीतना है। जो जुड़े हैं वो जीते हैं, जो जुड़ेंगे वो जीतेंगे। हमें जीतना है, हमें जुड़ना पड़ेगा। जब जब हम जुड़े हैं तब तब जीते हैं, तो हम परमानेंट जुड़ जाते हैं तो परमानेंट जीत जाएँगे। इसलिए समण संघ के अंदर ना कोई जात है, ना पात है, ना कोई भेद है, ना भाव है, ये इंटरनेशनल है। सिर्फ़ इसके अंदर जो जहाँ पैदा हुआ है समण संघ के अंदर, वो समण संघ का मेंबर है, यहाँ कोई फ़ीस नहीं होती। इसका जितनी तेज़ी से आप प्रचार प्रसार कर सकते हैं, जितनी तेज़ी से लोगों को बचा सकते हैं, यकीन मानिए अभी कितना कुछ नहीं बिगड़ा है, वो सब वापस आ जाएगा। साल दो साल हमारे खराब हुए हैं, तीन साल खराब हुए हैं, तीन साल हम कवर कर लेंगे। हमें बड़ी क्षमता है, हमको मौका मिल जाए तो हम दस साल का भी एक साल में कवर कर सकते हैं। हमने प्रूव किया हुआ है इस बात को, और हम फिर प्रूव कर देंगे इस बात को, फिर हम इस बात का सबूत देंगे कि हमें वो क्षमताएँ बहुत जड़ जड़ के कूट कूट के भरी पड़ी हैं। आप सिर्फ़ सारे संगठनों से ये कहिए कि भाई आप अपने संगठन के नेता बने रहो, आप ही हमारे नेता हो, आप ही नेता रहोगे, बस आप इकट्ठे हो जाओ। तो इकट्ठे होने के दो तरीके हैं। उनको ये कहते रहे हम कि आप इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, और साथ ही उनकी अफीम बंद कर दें। जिस अफीम के नशे में वो उनतीस लाख टुकड़े उन्होंने कर रखे हैं, उस अफीम को बंद कर दो। उस अफीम का नाम है पैसा। वो जो बिना मेहनत का पैसा जाता है, वो अफीम का काम कर रहा है, वो जहर का काम कर रहा है, वो नशे का काम कर रहा है। अपने बच्चों को बचाने के लिए कड़ाई से पालन करना चाहिए, उनकी अफीम बंद कर दो, उनकी अफीम बंद हो जाएगी, उन्हें होश आ जाएगा, उन्हें होश आ जाएगा, हमें फिर ये काम नहीं करना पड़ेगा। यहाँ 210 लोग हैं, हम अपने अपनी गृहस्थी संभालेंगे, उन लोगों ने काम दिया है वही करें, मगर उनको जगाना पड़ेगा। उस जगाने के लिए ये समण संघ है, ये समण संघ उन्हीं का है, उन्हीं को चलाना चाहिए। हम तो इसमें साधारण मेंबर हैं, एक्टिव मेंबर वही है, फिर भी जो एक्टिव मेंबर अभी तेजी से काम करना चाहता है वो आए। बहुत तेजी से काम करना है, बहुत तेजी से बढ़ना है, और हर व्यक्ति ने काम करना है, हर व्यक्ति ने काम करना है अगर जान बचानी है। कोई ये सोचे कि संघ में एक व्यक्ति काम करता था, संघ में सारे व्यक्ति काम करते थे। जो कुछ नहीं कर सकता था वो बिहार के दरवाजे पे चौकीदारी करता था, बैठा रहता था, मगर काम वो भी करता था। इसलिए जो जहाँ जो काम कर सकता है उसको वो काम करना चाहिए। अगर काम नहीं करेंगे तो सत्तर साल में आपने अपना काम दूसरों को दिया है, नेताओं को अपनी ज़िम्मेदारी दी है, वहाँ परिणाम नहीं आए। फिर आप नेता के भरोसे रहोगे तो नेता तो खुद ही आपके भरोसे है, आप उसे पैसा दोगे उसका परिवार चलेगा। भैया जब वो हमारे भरोसे है तो वो क्या हमारा उद्धार करेगा। हमें नेता को भी बचाना है, अपने आप को भी बचाना है, अपना देश भी बचाना है, अपना संविधान भी बचाना है, खुद को भी बचना है और बच्चों को भी बचाना है। इसलिए हमको इकट्ठे आना है। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu.